टाइटिनिक फिल्म के बारे में आप सभी लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे ये भी जानते होंगे कि ये फिल्म एक असल घटना के उपर अधारी थी इस घटना के मुख्य किरदार जैक और रोस थे दरसल दोस्तों एक conspiracy theory ये कहती है कि जो एक कहानी का मुख्य किरदार लड़का था जैक वो दुनिया में existing नहीं करता था दरसल जो रोस थी उसकी ना forcefully arranged marriage कराई जारी थी वो इस arranged marriage की वज़ा से बहुत जादा depression में चली गई थी और उसने अपने दिमाग में imaginary character बना लिया था जैक नाम का जिसे वो मनी मनी प्यार करने लगी थी जहाँ जूबा और जैक मर गया दरसल दोस्तों ये बिमारी होती है जिस बिमारी के नाम schizophenia होता है इस बिमारी में लोग एक ऐसे किरदार को पैदा कर लेते हैं जो इस दुनिया में exist ही नहीं करता है क्या आपके ये बात पता थी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईए